तो बहुत सारे इसमें न्यू स्टूडेंट होंगे, एक से दो क्लासेस के बाद आपको समझ में आ जाएगा। अभी तक हमने क्या-क्या कर लिया है इस चैप्टर में और क्या-क्या बाकी है, दोनों बात कर लेते हैं। हमने पहले किया था सेक्शन 22। 22 क्या कहता है भैया, income tax जो चार्ज होगा वो किस पे होगा, एनएवी पे चार्ज होगा income tax, income from house property. और एनएवी सीखने के लिए आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, सेक्शन 23। और सेक्शन 22 एक बात और बोलता है, किस पे चार्ज होगा सर, ये ऑनर के ऊपर चार्ज होगा। और ऑनर को ज्यादा डिफाइन करने के लिए डीम्ड ऑनर भी आ गया, जो कहां बताया गया सेक्शन 27 में। 23 क्या कहता है भैया कि आपको म्युनिसिपल वैल्यू लेना है और फेयर रेंट देना है, इन दोनों में से जो हायर होगा एक वैल्यू बनेगा, जिसको लेट सपोज हम मान लेते हैं फेयर रेंट नंबर 1, इसको कंपेयर करना है स्टैंडर्ड रेंट से, और जो इन दोनों में से लोअर होगा वो माना जाएगा एक्सपेक्टेड रेंट। इसको कंपेयर करना है एक्चुअल रेंट से, इन दोनों में से जो हायर होगा उसे मानेंगे हम जीएवी, लेकिन कई बार लोअर भी हो जाता है। माइनस कर देते हैं एमटी, एमटी माइनस करने के बाद हमारा क्या आ जाता है सर, ये आ जाता है एनएवी। एनएवी में से हम दो चीज और माइनस करते हैं, दैट इज स्टैंडर्ड डिडक्शन, जो कि सिखाया गया हमें सेक्शन 24 के ए में, और फिर 24 बी के अंदर हमें सिखाया गया इंटरेस्ट का डिडक्शन। सेक्शन 25 अभी हमने करा नहीं है, तो ये पूरा का पूरा अभी तक हमने टॉपिक कर लिया था। सेक्शन 25 हमने अभी नहीं करा है, सेक्शन 26 भी नहीं करा, वो छोटे-छोटे थ्योरी के पार्ट्स हैं। यहां तक करने के बाद अब हम चलते हैं आगे किस चीज के ऊपर, प्रैक्टिस क्वेश्चंस के ऊपर। तो जिन जिन बच्चों को सारा का सारा शुरू से कर रहे हैं तो उनको सब कुछ समझ में आएगा और स्टार्टिंग से हम देखते जाएंगे। आ जाइए, क्वेश्चन हमारा है ये, कितने घर है, हाउस 1 2 3 घर, तीन घर है ना, 1 2 और थर्ड को कुछ और ही लिखा गया टाइपिंग में, एक घर, दो घर, तीन घर। H one, H two and H three. कहता है म्युनिसिपल वैल्यू दे रखा है, फेयर रेंट दे रखा है, स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है, डेट ऑफ कंप्लीशन यानी जिस दिन घर हमारा बनके तैयार हुआ था वो डेट दे रखा है, म्युनिसिपल टैक्स दे रखा है। और मजे की बात है यहाँ पे रेंट पेड दे ही नहीं रखा, तो इसका मतलब जब रेंट पेड नहीं है तो ऑल थ्री हाउस क्या है यहाँ पे, सेल्फ ऑक्यूपाइड। तो यहाँ पे मैंने कहा था सरकार आपको अलाउड करती है दो घर सेल्फ ऑक्यूपाइड कर सकते हो और एक को उसके बाद जितने भी घर होंगे उसको क्या मानना पड़ेगा, लेट आउट। केस याद है हमने किया था इसमें। तो एक काम करेंगे, पहले सबको लेट आउट करके हम कर लेंगे।
चलिए सबको लेट आउट करके कर लेंगे। अब थोड़ा सा ना हम फास्ट फॉरवर्ड कैलकुलेशन पे जाने वाले हैं। फास्ट फॉरवर्ड मतलब, और ऊपर भी मैं प्रॉपर तरीके से जो आपको एग्जाम में लिखना है, कौन है भाई, मिस्टर एक्स, तो इनकम फ्रॉम या कंप्यूटेशन ऑफ ऑफ टैक्सेबल इनकम या income from house property, income from house property, नीचे डाल दो असेसमेंट ईयर, हमेशा असेसमेंट ईयर डालना। वैसे आप वहां पे फाइनेंशियल ईयर भी डाल सकते हो, लेकिन हमेशा असेसमेंट ईयर डालना। और ये असेसमेंट ईयर हमारा 24-25 के लिए होगा। अगर ये सारी चीजें आप नहीं लिखते तो एग्जाम में आपके मार्क्स कट जाएंगे। अब हम यहीं पे कंपेयर कर लेते हैं और सीधा सीधा जीएवी लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये वर्किंग नोट का पार्ट होता है, ऑल्दो आपको करके नहीं दिखाना होता। तो municipal value, fair rent, standard rent, तो इन दोनों में से जो हायर होगा वही बन जाएगा जीएवी, दैट इज 72। यहाँ पे देखा जाए तो हायर हो गया, लोअर हो गया, यानी 1 लाख। तीसरे में अब आप बता दो, बताइए तीसरे में क्या लूं मैं, कितने, 80,000 माइनस क्या कर दो सर, एमटी। अगर एमटी की बात करें तो यहाँ पे 6,000 पेड, यहाँ पे 9,000 पेड और यहाँ पे 7,000 पेड, बिल्कुल सही, 6,000, 9,000, 7,000। तो इसको माइनस करने के बाद क्या रिजल्ट आएगा, एन ए वी कितने आ जाएंगे, 6,000 माइनस करोगे तो 66, 91, 73। क्या कोई, कोई इंटरेस्ट वगैरह भी है क्या इसमें? बस इसने डेट ऑफ कंप्लीशन दिया तो दे दिया, तो क्या फर्क पड़ता है। इंटरेस्ट देता तो फिर हम इंटरेस्ट की कैलकुलेशन बिठाते हैं, यहाँ पे कोई इंटरेस्ट है ही नहीं तो इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करेंगे ही नहीं। सीधा सीधा सिर्फ एक चीजें माइनस हो जाएगी क्या, दैट इज 24 ए। तो 66,000 पे 24 ए कितना हो जाएगा हमारा, आ, कितने, 19,800, 27,300, 21,900। दैट इज ये आ गया हमारा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। कितने आ गया income from house property, minus कर दीजिए इनको थोड़ा फटाफट से,
छियालीस हजार
46,200,
तिरसठ हजार सात सौ
63,700, 51,100, ये आ गया लेट आउट।
इक्यावन हजार एक सौ।
अब सेल, अगर तीनों को मैं सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लूं तो, तो एनएवी जीरो ही जीरो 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 आना है। तो अब हम यहाँ पे बनाएंगे एक सिचुएशन या कॉम्बिनेशन कह लो। तो सबसे पहले सिचुएशन नंबर 1, सिचुएशन नंबर वन हम क्या करते हैं, यहाँ लिख लेते हैं H one and H two, इसको मान लेते हैं एसओ सेल्फ ऑक्यूपाइड, और एच थ्री को क्या मान लेते हैं यहाँ, लेट आउट। ये पूरा लिखना है, ऐसे नहीं लिखना, मैं पूरा लिख देता हूँ नहीं तो। House one and house two self occupied and house three let out. चलिए, तो एच वन का इनकम ज़ीरो होगा, एच टू का भी इनकम क्या होगा ज़ीरो, और हेयर एच थ्री का इनकम हम देख लेते हैं five one one double zero. तो I H P कितना होगा, total income, total I H P, तो ये आ जाएगा five one one double zero. Combination one ready है। Combination two, two H one and H two and H three, इसको मान लेते हैं हम लेट आउट, इसको मान लेते हैं सेल्फ ऑक्यूपाइड और इसको भी मान लेते हैं सेल्फ ऑक्यूपाइड, करेक्ट। अब एच वन को जब लेट आउट मानोगे तो इसकी इनकम क्या होगा, छियालीस हजार दो सौ, एच टू की क्या होगी इनकम ज़ीरो और एच थ्री की होगी ज़ीरो, तो यहाँ पे आ गया हमारा छियालीस हजार दो सौ। चलो जी, अब तीसरे सिचुएशन में चलें। तीसरा क्या बनता है कोई बताएगा मुझे? फटाफट से कमेंट में जवाब दे दीजिए, तीसरा सिचुएशन क्या बन सकता है, तीसरा सिचुएशन क्या बन सकता है, कमेंट में जवाब दीजिए। अब ना मैंने हैंड रेज का भी ऑप्शन इनेबल कर दिया, आपको जो मर्जी पूछना हो आप पूछ सकते हैं, जो भी क्लास में चल रहा है हैंड रेज करके आप वॉइस से बोलेंगे, मैं यहाँ पे कम्युनिकेट कर पाऊंगा। चलिए, क्या बनेगा सिचुएशन थ्री बताइए। H one, H two, H three क्या बनाए, सेल्फ ऑक्यूपाइड, और इसको लेट आउट और इसको सेल्फ ऑक्यूपाइड। तो जो सेल्फ ऑक्यूपाइड है वो तो जीरो इनकम रहेगी, लेट आउट एच टू तिरसठ सात सौ और ये क्या होगा जीरो, तो देन तिरसठ हजार सात सौ। आप अगर चार्टेड अकाउंटेंट हो तो आपके पैसे की कमाई कब होगी? अगर आप एक किसी का income tax का प्लानिंग करोगे तो आपका इनकम तो तभी होगा ना जब लोगों का आप टैक्स बचा के दिखाओगे। तो लोगों का टैक्स किस में बच रहा है, कौन से सिचुएशन, वन टू थ्री बताइए। बिल्कुल सही, कौन से में? तो हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा है?
बेस्ट ऑप्शन है हमारे लिए सिचुएशन नंबर टू। तो आंसर कैसे लिखेंगे? We should H one let out and remaining H two and H three should be self occupied, hence total income is lower, that is that is forty six two hundred plus zero plus zero यानी फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड। ये आपको लिखना है। अगर मान लो आपने ये पूरे सिचुएशन ऐसे कर दिए, नंबर कटेंगे, और income tax में नंबर लेना आसान काम नहीं है। जो चीजें कई बार ना income tax में ऐसे लगता है ये तो पता ही है ये माइनस नहीं होगा। सपोज करो यहाँ पे लिखा होता पेड नेक्स्ट ईयर या लिखा होता नॉट पेड, तो आपको पता है माइनस नहीं होगा और आप आंसर कर देते हो और यहाँ माइनस नहीं करते और आंसर कर देते, आंसर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होता, लेकिन इसका रीजन लिखना भूल जाते हैं आप। तो आपको जो चीजें छोड़ रहे हो तो वाई उसके लिए आपको एग्जामिनर को बताना पड़ेगा कि इसलिए छोड़ रहे हैं, ताकि एग्जामिनर को पता चल जाए कि आपको आता है ये बातें। क्लियर है? तो सिचुएशन टू नेहा ने भी दिया, निखिल ने भी दिया, अक्षत ने भी दिया, तो सभी बच्चों को यहाँ तक समझ में आ गया। ये था हमारा 15.14। किसी बच्चे को दिक्कत है जो स्टार्टिंग से ले रहे हैं क्लास को, तो फटाफट आप हैंड रेज करके मुझसे पूछ सकते हैं। किसी बच्चे को दिक्कत है तो बुक में है ये क्वेश्चन, किस पेज नंबर पे है? और बुक है एक सौ पचास, एक सौ पचास, H one, H two, H three, ये तीनों कर रखा है। ऑप्ट सेल्फ ऑक्यूपाइड, ऑप्टेड का मतलब होता है ये हमने चूज कर लिया, ठीक है ना। और यहाँ पे नीचे दे रखा है there should be the option, there should opt for house two and third is a self occupied. तो जो इसने छोटी सी लाइन लिख दी कि हमें क्या करना चाहिए, चूज कर लेना चाहिए सेकंड और थर्ड को सेल्फ ऑक्यूपाइड और फर्स्ट को क्या करना चाहिए, let out. मैंने थोड़ा बड़ा लिख दिया और बुक के अंदर एक लाइन में लिखा हुआ है। क्लियर है?